काफी सारे बच्चों के डाउट्स मेरे पास से आ रहे हैं किसर अगर दिसंबर में हमें बोथ ग्रूप देने हैं तो कोचिंग हमें कब से स्टार्ट करने चाहिए पहले ग्रूप नमबर वन लेना चाहिए फिर ग्रूप नमबर टू लेना चाहिए या दोनों ग्रूप की प्रफेशन में आ चुका हूं तो मैं अगले 6-7 महीने पूरे डिवोट कर दूँगा अपनी पूरी जान लगा दूँगा अपने बोध गूप निकालने के लिए फिर तो कोचिंग आपको एक साथ लेनी है लिए आपको फिर एक साथ ही लेकर चलनी है क्योंकि ऑल्टरेंट ड प्रफेशन के लिए मिलेंगे जो मुझे लगता है कि अगर पढ़ने वाला बचा है उसके लिए सफिशेंट है बड़ मैं यह नहीं कहा रहा हर बचे का रेंग कात है हर बचा बोध भी क्लियर नहीं करता तो अगर आपको लगता है कि नहीं पढ़ सकते इतना प्रेशर नही तीन पेपर है तो वो सिंबल जी बात है वो आपके उबर कि कौन सा गुरूप अपने देना है बड़ अगर बोध रूप देने है तो आपको लेट नहीं करना अभी कोचिंग से अभी से कोचिंग आपको स्टार्ट करनी है और मैं आने आपको पहले भी कहा था उस दिन भी क लेट मत करना क्योंकि अगर आपने लेट कर दिया फिर दिसंबर में बहुत दिने में आपको दिक्कात आजाएगी अभी वो टाइम है आपको अभी से डिसाइड करने है कि उजए बोध रूप देने या सिंगल गूप देने चीज़ ठीकरी और बाकी मिलेंगे बाइस तार लेट को मैं मिलूँगा गूरूप नंबर टू में टेक्स लोग के साथ और बाकी इबी से अल में जीडी सर मिलेंगे और सेक्योटी लोग के अंदर आपको करन सर मिलेंगे और पहली क्लास होगी वह यूट्यूप पर लाइव होगी जब गूरूप नंबर वन की हो जब बहुत बड़ी दिक्कत आती है ठीकरी वन्स अगें थैंक यू सो मच जैहिन गॉट प्लेस्ट यू बाइबाइ